सराब हर दोग मिलता है कहां नहीं मिलता है अगर नहीं मिलता तो यह पीते कहां से मिल रहा है तो ही नहीं पी रहे हैं वो जो सबसे छोटा बच्चा है वो चार सालों का है आप इसको देख सकते हैं जिस बच्चे ने मुखाग नी दी है वो सिर्फ चार सालों का है अब इसका भॉरन पोसन कैसे होगा इसकी पढ़ाई लिखाई कैसे होगी तीन बेटियां हैं उनकी साधी कैसे होगी सराब मिलता है सरकार को पहती है कि सराब बंद हो गया कहां बंद है सराब बिहार में सराब जो है वो हवा की तरह हो गई है हवा जो है होती है लेकिन दिखती नहीं है लेकिन जो सराब है बिखती हर जगा है लेकिन सरकार के हिसाब से वो बंध है सराब को रोकने के लिए ड्रोन घुमाये जा रहे हैं हेलिकॉप्टर नचाये जा रहे हैं सिक्षकों को लगाया जा रहा है और गाओं के प्रतिनिधी भी इसके जिम्मेदार है कि वो देख के साइद खबर नहीं करते हैं लेकिन हर 15 दिन पे हर 10 दिन पे लोगों की मौत हो रही है और इसकी जिम्मेदारी जो है सरकार नहीं ले रही है चचा बताएंगे चचा कई से मौत हुआ है सराब पीने से मौत हुआ है अच्छा सराब हर जोगे मिलता है कहां नहीं मिलता है अगर नहीं मिलता तो यह पीते कहां से मिल रहा है तो ही नहीं पी रहे हैं अभी अभी यहां पर मौत हुआ था उसरी में उसरी चंदपूरा में मौत हुआ था सराब पीने से सराब मिलता है प्रसासन आई थी पूछताच की चली गई और क्या करें कोई नेता नहीं आया था अस्थानिय जो विधायक है वो नहीं आये थे विधायक जी भी नहीं आये थे अच्छा आज सुबब कोई यहां पर नहीं आया देखें कोई नहीं आया जी अब तो यहां का जो विधायक है उनसे पुछना चाहिए कि आपके विधान सभा में ऐसा घटना घटा है आपको आके देखना चाहिए कि वहीं नहीं प्रतिनी दिया रहा है किसे जिम्वार कौन है आपके सरकार है नित्यस को मार है कोण है कि जब आप देए को सारी बाते एक तरफ है कि साराब फिने से आदमी की मौथ हो गई कोई भी जनपरतिनी दिया नहीं आया कि जो चार छोटे छोटे बच्चे हैं और जो भी लोग मरते हैं उनके भी बच्चे होते हैं यहाँ पर जो बच्चे हैं वो जो सबसे छोटा बच्चा है वो चार सालों काया है आप इसको देख सकते हैं जिस बच्चे ने मुखाग नी दी है वो सिर्फ चार सालों काया है काम हांग करते हैं? यह अभी उस हालत में नहीं है कि बोल पाएं लेकिन जो यह केहना चाहती है हम आपको बता दे रहें इनका साब सुतरे तोर पे केहना ये है कि जो बच्चे हैं उनके भरण पोशन के लिए इनको एक नौकडी मिलनी चाहिए ताकि ये अपने की मौत हो जिस पड़ी जन की मौत हो चुकी है और जो बच्चे हैं उनके भरण पोशन के लिए अगर वो एक नौकरी भी नहीं दे पाए तो ये उनके मुह पे एक तमाचे जैसा है जो लोग सरकार से उमीद लगाए बैठे हैं कि हमारी सरकार जो है वो सुसांसं की सरकार है औ उनका भला हो क्योंकि अभी तक कोई भी जन प्रतिनीधी यहां नहीं पहुंचा है कि इनकी सूध ले सके और जो चार छोटे-छोटे बच्चे हैं इनके बारे में कोई भी जन प्रतिनीधी सोचे गाउं के लोग परशान है कि छोटे-छोटे बच्चों का भरण पोशन कैस सहाइता करते हैं मैं हुरी जब चपरा अपडेट के लिए केमरे के सुधीर है धन्यवाद